Hello and welcome to divineconnection. कैसे हैं आप सब लोग? बहुत टाइम से अगर आप अपने स्पेसिफिक पर्सन का मैसेज रिसीव करने में लगे हुए हैं लेकिन सफल नहीं हो पा रहे हैं, कई सारी टेक्निक आप अपना चुके हैं लेकिन अभी तक अपने स्पेसिफिक पर्सन का मैसेज आप रिसीव नहीं कर पाए हैं, तो आज का वीडियो आपके लिए है। आज एक ऐसी ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो बहुत इफेक्टिव है। इसको मैंने एक्सपेरिमेंट किया है, आजमाया है तीन लोगों के ऊपर और तीनों पर ही मुझे रिजल्ट मिले हैं। आ, मैं आपको बता दूँ कि जब भी हम कोई चीज़ मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, मैसेज हो, कॉल हो या और कोई चीज़ हो, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम अपने सबकॉन्शियस माइंड को हिट करते हैं। हम अपने सबकॉन्शियस माइंड को ये यकीन दिलाने की कोशिश करते हैं कि जो चीज़ हम चाह रहे हैं वो ऑलरेडी हमारे पास है। यानी कि हम चाहते हैं एक पर्सन से मैसेज को रिसीव करना, तो हम अपने सबकॉन्शियस माइंड को ये यकीन दिलाएंगे कि हमें उस पर्सन का मैसेज रिसीव हो चुका है। और जैसे ही हमारा सबकॉन्शियस माइंड ये यकीन कर लेता है कि यस, आपको उस पर्सन का मैसेज रिसीव हो गया है, क्योंकि हम उस फीलिंग में आ गए हैं, तो हमारा subconscious mind as it is उसको हमारी जीवन में, हमारी लाइफ में उतार देता है। तो इस तरीके से ये टेक्निक काम करती है। हम अपने सबकॉन्शियस माइंड को हिट करते हैं, उसको एक तरह से उसको उल्लू बना के रखते हैं कि ये चीज़ तो ऑलरेडी हमारे पास है। तो इसी तरीके से आपको ये ट्रिक करनी है। रेजिस्टेंस कम है, ब्लॉकेज कम है, तो तुरंत की तुरंत ये ट्रिक आपके लिए काम कर जाएगी। ब्लॉकेज थोड़ा ज़्यादा है, ब्लॉक्ड हो, उस पर, उस पर्सन ने आपको ब्लॉक कर रखा है, तब भी ये ट्रिक करके देखना, डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेगा। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों रिजल्ट ज़रूर मिलेगा, मैसेज ज़रूर आप उसका अट्रैक्ट कर लेंगे। हो सकता है थोड़ा टाइम लग जाए अगर रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो, लेकिन रिसीव कर लोगे। ये एक्सपेरिमेंट मैंने किया है कुछ टाइम से एंड मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं, आपको भी डेफिनेटली मिलेंगे, क्योंकि इस ट्रिक में हमारा सबकॉन्शियस माइंड बहुत जल्दी से यकीन कर लेता है कि यस, आपको उस पर्सन का मैसेज रिसीव हो चुका है, आप उस फीलिंग में आ जाते हैं। अब करना क्या है, देखिए मैंने कैसे किया था मैं आपको बता देती हूँ, इसी तरीके से आपको करना है। कुछ टाइम पहले मैंने एक सिम ली थी, एक नया नंबर लिया था, उसको मैंने अपने फ़ोन में डाल लिया था, जो फ़ोन मैं यूज़ करती थी। तो मेरे फ़ोन में दो व्हाट्सएप हो गए, एक नए नंबर से, एक मेरा जो मैं खुद यूज़ करती थी, ठीक है। अब क्या हुआ, जो मेरा नया नंबर है वो किसी के पास नहीं था, तो मैंने उसका व्हाट्सएप बनाया एंड मैंने फिर ये एक्सपेरिमेंट किया। मेरे दिमाग में ये आइडिया आया कि इस तरीके से हम कर सकते हैं, हम अपने सबकॉन्शियस माइंड को you know hit कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया, मैंने तीन चार पर्सन को यूज़ किया। एक्चुअली तीन लोगों को uh, मैंने एक्सपेरिमेंट किया था। तो मैंने uh, कैसे किया कि मैंने मुझे जिस भी पर्सन से मैसेज को रिसीव करना था मैंने उस पर्सन के नाम से अपने उस नए नंबर को सेव कर लिया अपने मोबाइल में। उसके बाद अगर किसी पर्सन की डीपी लगी है तो मैंने क्या किया, उसकी डीपी का स्क्रीनशॉट लिया और अपने उस नंबर पे उसको सेव कर लिया। यानी कि मैं, मेरा नंबर मेरा है, डीपी उस पर्सन की है जिसे, जिससे मुझे मैसेज चाहिए और नाम उस पर्सन का है, ठीक है। अब मैं क्या करती थी कि अपने ही नंबर से जिसको मैंने उस पर्सन से, उस पर्सन के नाम से सेव करके रखा था, खुद को मैसेज करती थी अपने दूसरे व्हाट्सएप पर। अब खुद को मैसेज करती थी, हाय how are you, ठीक है, इस तरीके से। एंड मैसेज किया, फ़ोन रख दिया, मैसेज करके फ़ोन रख दिया। दो मिनट बाद, पाँच मिनट बाद मैं देखती थी, अरे सामने ऊपर क्या है, उस पर्सन की पिक्चर है। जैसे जैसे आपके पास व्हाट्सएप मैसेज आता है, उस पर्सन का पिक्चर आया, उस पर्सन का मैसेज आया, नोटिफिकेशन आपको आया, तो एक तरीके से आपको एक you know एक एक्टिंग करनी है कि आप खुद, आपने खुद को मैसेज किया, फ़ोन रख दिया, पाँच मिनट बाद, दस मिनट बाद अपने काम में लगे, पाँच मिनट बाद आपने देखा अरे मैसेज आया है उस पर्सन का, एंड आप फ़ोन में उस पर्सन का मैसेज देखेंगे एंड आप वो फील करेंगे क्योंकि उसकी पिक्चर है, उसका मैसेज है, उसका ऊपर नाम है। जो भी आपको लिखना है, जो भी शुरुआत में आप ऐसे ही लिखिए हाय how are you, इस तरीके से आप लिखिए। देन आप उसको आंसर कीजिए, उसका मैसेज आया आपके नंबर से, अब जो आपका दूसरा नंबर है उससे आप उसको, उसको रिप्लाई कीजिए, I am fine, what about you. जैसे भी आप, जो भी आपकी कन्वर्सेशन होती है जिस भी पर्सन से, जिस तरीके की बातचीत आपकी होती है उस तरीके की, तो इस तरीके से अगर आप करते हैं ना तो क्या होगा, दो से तीन दिन अगर आपने किया कुछ टाइम के लिए तो आप एक फीलिंग में आ जाएंगे, आप उससे कुछ भी बात कर सकते हैं, उसकी तरफ से कुछ भी लिख सकते हैं, जो आप उसकी तरफ से सुनना चाहते हैं वो आप खुद को मैसेज कर सकते हैं। एंड क्या एक्ट कर रहे हैं कि वो पर्सन मुझे कह रहा है। फिर आप अपने खुद का व्हाट्सएप जो आप खुद अपने लिए यूज़ करते हैं, जो आपके नाम से सेव है, उससे आप उस पर्सन से बातचीत कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, आपके सबकॉन्शियस माइंड में बार-बार ये चीज़ हिट होगी कि वो पर्सन ही आपको मैसेज कर रहा है। एक टाइम ऐसा आएगा जब आप भूल जाएंगे कि आपने ही खुद को मैसेज किया था। जब आप इस फीलिंग में आ जाएंगे कि आप खुद को मैसेज नहीं कर रहे हैं, सच में वो पर्सन जिससे आप मैसेज रिसीव करना चाहते हैं वो पर्सन आपको मैसेज कर रहा है। ये फील, जैसे ही आप इस फीलिंग में आते हैं तो आप देखिए सच में एक दिन आपको उस पर्सन का मैसेज रिसीव हो जाएगा। हो सकता है उस दिन आप कंफ्यूज हो जाए कि मैंने किया था कि सच में, सच में मुझे उस पर्सन का मैसेज रिसीव हो गया, क्योंकि मेरे साथ ऐसे ही हुआ था। मैं दो तीन दिन किया और फिर मैंने देखा आ गया मैसेज। फिर मैं सोच रही थी मैंने किया है कि उसका, फिर मैंने नंबर चेक किया, अच्छा दूसरे पर्सन का मैसेज है। तो ये चीज़ बहुत अच्छे से काम करती है। ये चीज़ आपको करनी है, कभी भी कीजिए, दिन में रात में कोई भी टाइम पर कर सकते हो, कभी भी कर सकते हो। एक बार मैसेज करके फ़ोन रख देना, अपने काम पे लग जाना, फ़ोन उठाना एंड उस फीलिंग में आ जाना। ये ट्रिक बहुत इफ़ेक्टिव है। तीन लोगों पर मैंने इसको आजमाया एंड तीनों पर मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले। मतलब मैंने जो लिखा था ना, का, काफ़ी मिलता जुलता मुझे मैसेज रिसीव हुआ है। तो ये आपके लिए भी बहुत कारगर है, इसको आज से ही करना स्टार्ट कर देना, डेफिनेटली आप मैसेज को रिसीव कर लेंगे। So thank you so much for watching my video, bye.